दोस्तों, ये खबर लगभग दो दिन पुरानी है। चर्चा करेंगे अपने इस वीडियो में हम कुछ आंकड़ों के बारे में, उत्तर प्रदेश में नई shikshakbharti के बारे में, कितने कुछ यहाँ पर जब हम नामांकन की बात करते हैं छात्रों के, वह नामांकन हुए, कितने विद्यालय ख़त्म कर दिए गए, कितने स्कूल जो है ऐसे में बंद कर दिए गए। और यहाँ पर जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है, आप देख पा रहे होंगे कि शिक्षा राज्य मंत्री संदीप सिंह के गांव का प्राइमरी स्कूल हो जाएगा शिक्षक विहीन। और ये वही मंत्री जी हैं जो हर बार जब भी इनसे भर्ती की बात की जाती है तो छात्र और शिक्षक का अनुपात जो है वो बराबर होने की बात इनके द्वारा की जाती है। और इसीलिए यहाँ पर जब हम प्रिंट मीडिया की बात करते हैं उसको भी पता है कि सच्चाई क्या है, और यहाँ पर इसीलिए उनका नाम दे करके इस स्कूल का नाम यहाँ के, इनके यहाँ के स्कूल का नाम यहाँ पर जो है वो आज दिया गया है, छापा गया है पेपर में। अब बात कर लेते हैं कुछ आंकड़ों के बारे में। 2018 के डेटा को लेकर के बात की जाए, की जाए तो 2018 में लगभग आप मान के चलिए इक्यावन हज़ार के आसपास स्कूल जो है वह बंद हो गए। अगर आप औसतन दो टीचर भी लेकर के चलते हैं एक स्कूल में तो आप मान के चलिए कि लगभग एक लाख पद ऐसे ही ख़त्म कर दिए गए। मैं पूरे देश को लेकर के बात कर रहा हूँ। यहाँ पर अब उस आंकड़े के बाद को लेकर के बात करें, 2022-23 के ड्यूरेशन में आपने देखा कि नामांकन भर भर के हुआ, ठीक है। लगभग हम बात करें तो लगभग 40 से 50 लाख बच्चे जो है वह नामांकित हुए। और ऐसे में नामांकित हुए मतलब हम ये आंकड़ा देखा गया कि वो प्राइवेट स्कूल से किधर की तरफ, सरकारी स्कूल की तरफ वो नामांकन करवा रहे हैं या उन्होंने नामांकन अपना लिया या फिर एडमिशन लिया। ऐसे में अगर वह एडमिशन ले रहे हैं, आप दूसरी तरफ विद्यालय स्कूल जो है वो बंद कर रहे हो, ख़त्म कर रहे हो, नए स्कूल खुल नहीं रहे हैं, उनको वो नामांकन करवा रहे हैं, तो ऐसे में अगर आपके पास में जो मूलभूत सुविधाएं हैं, जो शिक्षा की बात है, जो पढ़ाई लिखाई की बात है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है, वही नहीं होगा तो ऐसे में स्कूल ड्रॉप आउट तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा। अब स्कूल तो नए नहीं खुले, स्कूल बंद कर दिए गए, नामांकन भी हुआ, फिर स्कूल ड्रॉप आउट की समस्या जो है वह देखने को मिली। ये पूरा आंकड़ा था जो मैंने आपको कहीं ना कहीं इसके बारे में जानकारी दी। यहाँ पर बस यही बात समझ से परे है कि जब हम इस गवर्नमेंट की बात करते हैं, सबसे ज़्यादा आप देखेंगे shikshakbharti पदों के को लेकर के उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा पद रिक्त हैं। बगल में अगर बिहार राज्य की बात करें, लगातार भर्तियां कर रहा है, टी आर ई थ्री भी यहाँ पर संपन्न करवा लिया गया, लगातार लाखों लाख पद पर भर्ती आई, लेकिन उत्तर प्रदेश में इससे ज़्यादा पद रिक्त हैं, लेकिन वहाँ पर भर्ती का नामो निशान जो है वह देखने को नहीं मिल रहा है। आप देखेंगे यहाँ पर बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री संदीप सिंह के गांव मढ़ौली में स्थित प्राइमरी स्कूल शिक्षक विहीन हो जाएगा। इस गांव में बच्चों को पढ़ाने के लिए दो शिक्षक संबद्ध किए गए, जिनकी संबद्धता दो दिन पहले खत्म हो गई और उन्हें उनकी मूल तैनाती वाले स्कूल में ज्वाइन करने का आदेश मिल गया है, लेकिन यहाँ अभी तक किसी की तैनाती नहीं हुई है, जबकि इस विद्यालय में पचपन बच्चे पंजीकृत हैं। अब आप खुद सोचिए कि इन पचपन बच्चों का क्या होगा, कौन इन्हें उस समय पढ़ा रहा होगा, या फिर ये बीच में मानते हैं किसी न किसी को तो तैनात करेंगे, तो ये तैनाती मतलब आप रेगुलर जो भर्ती है वह क्यों नहीं कर रही है सरकार, ये बात बिल्कुल समझ से परे है। यहाँ पर नीति नियम सब कुछ बन रहा है, सारी चीज़ें हो रही हैं, आपने देखा कुछ थोड़ा सा मौसम माहौल भी बना कि अभी भर्ती देंगे और सब कुछ होगा, लेकिन अभी तक कुछ भी देखने को नहीं मिला। 22 जुलाई अध्यक्ष चुन लिया जाना था, डेट निकल रही है आज। यहाँ पर भी समय बताया गया कि इस जुलाई में सेवा चयन आयोग जो है वह पूरी तरीके से अपना काम शुरू कर पाता है कि नहीं, और कहीं ना कहीं डिपेंडेंसी उसी के ऊपर है कि वो फिर रिक्तियों की जानकारी दे और फिर जब हम बात करते हैं नोटिफिकेशन, बाकी सारी प्रक्रियाएँ सरकार के साथ में मिल कर कर जो है वह जारी करे। बाकी यहाँ पर पूरी खबर आप पढ़ पा रहे होंगे। एक और खबर यहाँ पर है, जब हम चौवन प्रतिशत विद्यालयों में बात करें तो छात्र शिक्षक अनुपात जो है वह मानक से कम है। और ये जब हम बात करते हैं, यह आकांक्षात्मक विकासखंडों के सर्वे में परिषदीय स्कूलों की स्थिति अच्छी नहीं मिल रही है। यूनिसेफ की ओर से 108 आकांक्षात्मक विकास खंडों के तेरह सौ अड़सठ स्कूलों का सर्वेक्षण किया गया तो चौवन प्रतिशत विद्यालयों में छात्र शिक्षक अनुपात मानक से कम पाया गया। मतलब अभी भी ये सारी चीज़ें आप देखोगे, जो मंत्री जी हैं जो अनुपात समानुपात की बात करते हैं, उनके यहाँ भी शिक्षक विहीन हो रहा है। आप अनुपात समानुपात की तो बात ही छोड़िए, कम है वो बात ही छोड़िए, शिक्षक ही नहीं है। और यहाँ पर आप देखेंगे दूसरी तरफ जो आंकड़ा है, जो यूनिसेफ कहीं ना कहीं उन चीज़ों को लेकर के मेजर कर रहा है, वहाँ पर चौवन प्रतिशत आप समझ रहे हो, मतलब आपका आधे से ज़्यादा संख्या यहाँ पर जब हम मानकों को लेकर के बात करते हैं तो वो पूरी तरीके से कम देखने को मिल रहा है। ज़रूरत है और अनुरोध है ऐसे में उत्तर प्रदेश सरकार से कि एक नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती, जो जूनियर भर्ती है, ऐसे में जो अन्य भर्तियां हैं टीजीटी पीजीटी के जितने भी पद रिक्त हैं उनको जल्दी से जल्दी भरा जाए। यहाँ पर लाखों छात्र हैं जो ऐसे में इंतज़ार कर रहे हैं नई शिक्षक भर्ती का। कमेंट सेक्शन में लिखिएगा ज़रूर जो भी आपका कुछ कहना हो इस पूरे प्रकरण पर। एक और वीडियो के साथ में जल्द ही मिलेंगे।